नमस्कार दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ भरवा hari mirchKaAchar, जो खाने में बहुत अच्छा लगता है और ये साल भर क्या दो साल भी रखा जा सकता है। ये इतनी आसान तरीके से बनाया गया है, जिसे हमारी दादी नानी बनाया करती थी और वही टेस्ट इसमें आएगा। तो आइए हम इसको देखते हैं ये किस तरीके से बनाया गया है। मैंने इससे पहले लाल मिर्च का भरवा अचार भी डाला हुआ है, जो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो आप उसको भी ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देर न करते हुए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 250 ग्राम हरी वाली मिर्च ली है। जो मोटी वाली मिर्च होती है, एक तो मोटी होती है और जो छोटी भी होती है, लेकिन मैंने इस तरीके की लंबी वाली मिर्ची ली है। ये मैंने फ्रेश मिर्ची ली हुई है जो हरी है और ताज़ा है। इसकी डंडी देखने से ही पता लगेगा कि मिर्ची हमारी ताज़ा है या नहीं है। आप इस तरीके से देख कर लीजिएगा, तभी हमारा अचार ज़्यादा दिन चल सकता है। और हम इसे धोकर अच्छे से पोंछ लेंगे और थोड़ी हवा लगाकर सुखा लेंगे। अब इसको हम चाकू की सहायता से इस तरीके से इसमें कट लगा लेंगे और देख लेंगे अंदर कुछ कीड़ा वगैरह तो नहीं है, क्योंकि कई बार मिर्ची में अंदर कीड़ा भी होता है। इसे हम अलग रखते जाएँगे। इसी तरीके से हम सभी मिर्ची को कट करेंगे। ये मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं होती है। अगर आपको लगता है ये मिर्ची ज़्यादा तीखी है तो आप इसके बीजे भी निकाल सकते हैं। मैंने इसके बीजे नहीं निकाले हैं। और इन सभी मिर्चियों को हम इसी तरीके से कट करके एक साइड रख लेंगे। इसी तरीके से मैंने सभी मिर्ची कट कर ली है। आप देख सकते हैं मैंने सभी मिर्ची को कट कर लिया है। अब इसके लिए हम मसाला बनाएँगे। एक कढ़ाई ले लेंगे, इसमें हम दो से ढाई चम्मच टेबल स्पून सौंफ डालेंगे। मोटी वाली सौंफ का ही इस्तेमाल करेंगे। दो चम्मच इसमें हम बारीक वाली राई ले रहे हैं। आप चाहें तो इसमें मोटी वाली या पीली वाली भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून मेथी दाना डालेंगे, इससे इसका टेस्ट अच्छा रहता है और ज़्यादा दिन चलता है। हाफ टी स्पून अजवाइन डालेंगे, इससे भी खुशबू बहुत अच्छी आती है। हाफ टी स्पून इसमें जीरा डालेंगे और आठ से दस काली मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमारी मिर्च बिल्कुल भी तीखी नहीं है, इसलिए हम इसका टेस्ट और फ्लेवर बढ़ाने के लिए हमने काली मिर्च का इस्तेमाल करा है।
इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए थोड़ा सा रोस्ट जिससे इसमें जितना भी मॉइस्चर होगा, नमी होगी, वो निकल जाएगी।
इसको हम एक से डेढ़ मिनट के लिए इसी तरीके से मध्य मध्य आंच में रोस्ट कर लेंगे। अगर आपके यहाँ पर तेज़ धूप हो तो आप इसको दो से तीन घंटे के लिए धूप में रख दीजिएगा, जिससे इसमें से नमी सारी निकल जाएगी।
मॉइस्चर से जो नमी होती है उससे ही अचार ख़राब होता है, इसलिए इसको हम थोड़ा सा रोस्ट करें। और टेस्ट भी इतना अच्छा बनेगा
तो जब नमी इसमें से निकल जाती है तभी हमारा अचार ज़्यादा लंबे समय तक चलता है।
कि आप बाज़ार का अचार लेकर खाना भी भूल जाएंगे।
अगर इसमें नमी होगी तो ये अचार हमारा जल्दी ख़राब हो जाएगा।
अगर आपके यहाँ धूप नहीं है तो आप इसको इस तरीके से ड्राई रोस्ट कर लीजिए।
जैसे हमारी दादी नानी बनाती थी पहले अचार, बिल्कुल ऐसा ही टेस्ट में बनकर तैयार।
देखिए बातों ही बातों में हमारा जो मसाला है वो काफ़ी अच्छे से भुन गया है। इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है और हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। इसे हमें ज़्यादा देर नहीं भूनना है, वरना ये मसाला हमारा जल जाएगा। और गैस की फ्लेम को हम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने रख देते हैं। अब एक ग्राइंडर जार लेंगे, मसाला भी हमारा ठंडा हो गया है, इसको हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और पल्स मोड पर इसको हम पीसेंगे। हमें इसे दरदरा पीसना है, हमें ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं बनाना है। इसको देखिए हमने दरदरा सा पीस लिया है। पल्स मोड पर चलाया था दो चार बार और उसमें ही हमारा मसाला अच्छे से दरदरा सा पीसकर तैयार हो गया है। अब एक प्लेट में इस मसाले को हम निकाल लेते हैं। अब इसमें हम कुछ पिसे हुए मसाले ऐड करेंगे। वन टीस्पून हमने लाल मिर्च कश्मीरी वाली का इस्तेमाल करा है और थोड़ा सा हल्दी पाउडर करा है। वन टीस्पून इसमें अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करा है और इसको हम थोड़ा मिक्स कर लेते हैं, जिससे सभी फ्लेवर इसमें एक से एक घुल मिल जाएँगे। और थोड़ा सा इसमें हमने काले नमक का इस्तेमाल करा है, इससे भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। और वन टीस्पून हमने सादा नमक का इस्तेमाल करा है। इन सभी को हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसके लिए हमने mustard oil का इस्तेमाल करा है। दो से तीन टेबल स्पून हमने mustard oil को अच्छे से गर्म कर लिया है। इसमें से धुआँ निकल रहा है। अब इसे थोड़ा ठंडा हो जाने देते हैं। देखिए थोड़ा हमारा तेल ठंडा हो गया है। इसमें हमने तीन चार पिंच करीब हींग डाली है। वो थोड़ी सी इसके साथ भुन जाएगी तो हमारा जो अचार है और लंबे समय के लिए चलेगा। इसमें हम तेल डाल देते हैं और थोड़ा तेल हमने बचा लिया है, इसको हम बाद में डालेंगे। एक नींबू का रस लिया है, वो इसमें मिक्स कर देते हैं। अगर आपके पास नींबू का रस नहीं है तो आप इसकी जगह सिरके का इस्तेमाल भी कर सकते हैं या फिर अमचूर पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसको हम इसके साथ मिक्स कर लेंगे और जो मसाला हमारा है वो बिखरा हुआ नहीं होना चाहिए, थोड़ा आपस में जुड़ा हुआ मसाला होना चाहिए। देखिए इस तरीके से मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है। देखिए हमारा मसाला कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। इस तरीके से हम एक मिर्ची लेंगे और इसको हम दोनों हाथों से पहले अंगूठा लगाकर थोड़ा खोल लेंगे और चम्मच की सहायता से इसमें हम मसाला भर लेंगे। मसाला हम थोड़ा अच्छे से भरेंगे जो पूरे में अच्छे से फैल जाए, ज़्यादा दाब कर हमें मसाला नहीं भरना है। इस तरीके से हम मिर्ची को भर लेंगे और थोड़ा सा दोनों साइड से पकड़कर प्रेस कर लेंगे। एक्स्ट्रा मसाला इसमें से निकल जाएगा।
इस तरीके से हम सभी मिर्चियों में मसाला भर लेंगे और मिर्ची देखिए हमारी देखने से ही कितनी अच्छी दिखाई दे रही है। तो अचार हमारा कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ। इसको आप पूड़ी पराठे के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए या इसको आप सफ़र में लेकर जाइए, तब भी ये हमारा बहुत अच्छा अचार बनकर तैयार होगा और सभी को बहुत पसंद आएगा। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। ये सभी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है। ये सभी तरह के खाने का स्वाद बढ़ा देती है। तो देखिए हमने इस तरीके से अपनी सभी मिर्चियों को भरकर तैयार कर लिया है। देखिए हमारी मिर्च देखने से कितनी अच्छी दिखाई दे रही है। आप एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। मैं आपसे बार बार कह रही हूँ, ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अब देखिए इसको हम अचार को किस तरीके से स्टोर करेंगे जिससे हमारा अचार ख़राब नहीं होगा। एक बरनी लेंगे, वो हमने धोकर साफ़ कर ली है। अब एक कंडा लेंगे, आप समझते होंगे कंडा क्या होता है, जो गोबर से बना हुआ होता है, या फिर एक कोयला ले लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसके ऊपर हम इसे गर्म करने के लिए रख देंगे। जब तक ये अच्छे से धुआं नहीं छोड़ने लगे तब तक इसे हम इस गैस के ऊपर रखा रहने देंगे। और देखेंगे थोड़ी देर बाद कंडा हमारा हो गया है और इसने धुआं छोड़ना चालू कर दिया है। इसको हम उठा लेंगे और उठाकर एक प्लेट में रख देंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी हींग डालेंगे और जो हींग जो डाली है इसका धुआँ इसमें से और ज़्यादा निकलेगा। अब जो बर्तन में हम अचार रखेंगे, कांच की बरनी या चीनी मिट्टी की, इसको हम इसके ऊपर उल्टा रख देंगे। अब इसमें जो धुआँ भरेगा इससे हमारा अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। दादी नानी हमारी पुराने समय में इसी तरीके से अचार बनाया करती थी, इसीलिए उनका अचार सालों साल ख़राब नहीं होता था। जो हींग का धुआँ इसके अंदर भर जाएगा एक मिनट करीब बाद, तो इसको हम उठा लेंगे। आप देख सकते हैं हमारी बरनी में से धुआँ निकल रहा है, इसमें हींग की खुशबू बहुत अच्छे से आ गई है, इसमें हींग का फ्लेवर बहुत अच्छे से भर गया है। अब ये हम अपनी जो मिर्ची है, मिर्ची को लेंगे और इस बरनी में हम डालेंगे। मिर्ची हमारी काफ़ी बड़ी है तो हम इसे दो दो टुकड़ों में या तीन तीन टुकड़ों में आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी कट करके इसमें डाल सकते हैं। इसको हम इसमें डाल देंगे और बहुत अच्छे से हमारा अचार रखा रहेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। अब बचा हुआ जो तेल था वो हम इसके ऊपर डाल देंगे। अब इसको हम रोज़ डेली दो चार दिन हिलाएंगे और अगर आपको इसे सालों साल चलाना है तो इसमें हम थोड़ा सा सरसों का तेल गर्म करके और ठंडा करके इसमें डाल देंगे तो हमारा अचार सालों साल चलेगा। ये खाने के स्वाद को बढ़ाएगा और सफ़र में भी सभी के बहुत काम आता है। अचार हम अक्सर साथ में ले जाते हैं क्योंकि सब्ज़ी अक्सर ख़राब हो जाती है तो हम अचार से ही अपना काम चला लेते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस अचार की रेसिपी को बनाइए, खाइए और आने वाले मेहमानों को खिलाइए।